हेलो स्टूडेंट, excellent exam में मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लेकर आ चुके हैं क्लास ट्वेल्थ सामान्य हिंदी में गद्यांश पर आधारित प्रश्न उत्तर, जो कि आपको board exam में 10 अंक में पूछा जाएगा। और आज हमने सेलेक्ट किया हुआ है राष्ट्र का स्वरूप। जी हाँ दोस्तों, हिंदी गद्यांश में आज हम चैप्टर पहला शुरू किए हैं राष्ट्र का स्वरूप। तो आज की क्लास में पूरे राष्ट्र का स्वरूप अध्याय का जितने भी गद्यांश पर आधारित क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने इसका गद्यांश पैसेज बन सकता है, सभी को आज हम डिस्कस करेंगे। और इसका जो pdf है वो पढ़ाने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे देंगे, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों पूरे अध्याय का महत्वपूर्ण है, इससे ज़्यादा इससे आपको नहीं बन सकता है, सब कुछ इसमें बताने वाले हैं। तो दोस्तों जितने स्टूडेंट क्लास में आ चुके हैं, फटाफट इस क्लास को आप लोग लाइक और शेयर जरूर करें। कोई भी समस्या होती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कोशिश करेंगे कि आपकी समस्या को दूर किया जा सके। या फिर दोस्तों जो नए स्टूडेंट है तो फटाफट इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर ले, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट क्लासेस चल रहे हैं board exam के लिए उसे पढ़कर आप board exam में अच्छा नंबर ला सकें। या फिर दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, नंबर नोट कर लीजिए, नए student nine four five one zero nine four three five six, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आपको board exam रिलेटेड कोई भी समस्या होती है तो आप हमें यहाँ से भी कमेंट कर सकते हैं, या फिर हमारे ग्रुप में भी आप जुड़ सकते हैं। ग्रुप में जुड़ने के लिए सिर्फ अपना नाम, जिले का नाम और आप मैथ से हैं या बायो से हैं या आर्ट से, ये आपको लिख कर भेज देना है। ठीक है, अब शुरू करते हैं कि राष्ट्र का स्वरूप। जैसा कि आप जानते हैं कि ये क्वेश्चन नंबर तीसरा में आपसे पूछेगा, इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा कि दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और पहला हमने यहाँ पर अध्याय, जैसा कि आपको पता है कि इस तरीके से आपको गद्यांश देगा। ठीक है, और इसमें कुछ जो रहेगा वो रेखांकित भाग किया रहेगा। तो इसमें दो क्वेश्चन तो सेम रहेगा कि दिए गए गद्यांश का सबसे पहले कि आपको संदर्भ लिखना होता है और रेखांकित भाग की व्याख्या, दो क्वेश्चन है। और बाकी तीन क्वेश्चन जो होता है इसी से आपसे पूछता है और उसको पढ़कर आपको आंसर देना होता है। ठीक है, जैसे कि बात करते हैं, यहाँ पर मैंने पहला ही पैसे सेलेक्ट किया कि भूमि का निर्माण देवों ने किया है, वह अनंत काल से है, उसके भौतिक रूप, सौंदर्य और समृद्धि के प्रति सचेत होना हमारा आवश्यक कर्तव्य है। भूमि के पार्थिव स्वरूप के प्रति हम जितने अधिक जागरूक होंगे उतनी हमारी राष्ट्रीयता बलवती हो सकेगी। यह पृथ्वी सच्चे अर्थों में समस्त राष्ट्रीय विचार, जो राष्ट्रीयता पृथ्वी के साथ नहीं जुड़ी वह निर्मूल होती है। राष्ट्रीयता की जड़ें पृथ्वी में जितनी गहरी होंगी उतना ही राष्ट्रीय भाव का अंकुर पल्लवित होगा। तो ये आपका दोस्तों पैसेज है, मतलब कि आपका ये गद्यांश दिया हुआ है। और आगे इसमें यही है कि इसलिए पृथ्वी के भौतिक स्वरूप की अद्योपांत जानकारी प्राप्त करना, उसकी सुंदरता, उपयोगिता और महिमा को पहचानना आवश्यक धर्म है। यहाँ तक है। अब क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आपसे पूछेगा। पहला आपका क्वेश्चन कॉमन रहेगा कि उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम आपको बताना होगा। फिर उसके बाद कहेगा कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। ये दो क्वेश्चन हमेशा जो भी गद्यांश दिया रहेगा उसमें कॉमन रहेगा। इसका तीसरा और बाकी जो शेष क्वेश्चन बनेगा वो आपके पैसे जो यानी कि जो गद्यांश दिया है उसी में से आपको पढ़कर आंसर यहाँ पर देना होगा। जैसे कि यहाँ पर कहा है कि राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य क्या है, हमारा राष्ट्रपति के सॉरी राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य क्या है, तो हम कहेंगे यहाँ से कि राष्ट्रभूमि के प्रति हमारा आवश्यक कर्तव्य यह है कि हम अपनी इस भूमि के रूप, सुंदरता और समृद्धि के प्रति सचेत रहें और किसी भी दशा में इस भूमि के स्वरूप एवं सौंदर्य आदि को विकृत न होने दें। ये सेंटेंस जो है ये इसी में, इसी पैसेज में आपको लिखा गया, आप पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये सब कुछ दिया हुआ है, तो इसी से आपको पढ़ पढ़ के सभी क्वेश्चन का आंसर देना होगा और ये बहुत ही आसान होता है। अगर आप आसानी से पढ़ पढ़ के देते हैं तो भी आप अच्छा नंबर इससे आप ला सकते हैं, यानी कि 10 में 10 भी आप आसानी से इसे ला सकते हैं। बहुत ही सिंपल पैसेज होता है, यानी बहुत ही सिंपल गद्यांश होता है, ठीक है। तो इस तरीके से सबसे क्वेश्चन पूछेगा। बात करते हैं इस गद्यांश में कि उपयुक्त गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम, तो पाठ का नाम तो आपको पाठ का नाम राष्ट्र का स्वरूप, लेखक का नाम डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है। ये उसके रेखांकित भाग की अंश की व्याख्या करना है, तो बाकी सब कुछ इसमें मैंने आपको ऑलरेडी दे रखा है, तो आप यहाँ पर पढ़ेंगे और आप समझ भी सकते हैं, ठीक है। अगर किसी भी पैसेज में या किसी भी अध्याय में आपको समस्या होती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल मैं आज सिर्फ आपको इंपॉर्टेंट डिस्कस करूंगा और इसका pdf जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हम आपको दे देंगे, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। और दोस्तों आपको बताते हैं, जितना बताते हैं अगर उतना भी कर लेते हैं तो इसी में से क्वेश्चन आपको 2021 के board exam में जरूर देखने के लिए मिलेगा। यानी कि आपके गद्यांश से, हिंदी गद्यांश से आपके चार चैप्टर हैं और चारों के आज पहला चैप्टर का राष्ट्र का स्वरूप, बाकी तीन अध्याय और बचते हैं, इसको हम एक एक दिन में क्लियर कर देंगे और इसका pdf दे देंगे, वहां से आप लोग अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा पैसेज है कि धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियाँ भरी हैं जिसके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उसे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी के गर्भ में पोषण मिला है। दिन रात बहने वाली नदियों ने पहाड़ों को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी के देह को सजाया है। तो देख सकते हैं ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। बात करते हैं तो ये भी आपका 2019 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। और जैसा कि मैंने बताया दो आपके क्वेश्चन सेम रह गए कि गद्यांश में पाठ का नाम और लेखक का नाम, रेखांकित अंश की व्याख्या। बाकी जो क्वेश्चन बनेंगे वो इसी में से पैसेज में से, इसी गद्यांश में से आपको आंसर देना होगा, ठीक है। और सभी का मैंने आंसर ऑलरेडी यहाँ पर दिया हुआ हूँ, आप पढ़ सकते हैं। तीसरा गद्यांश है कि माता अपने सब पुत्रों को समान भाव से चाहती, इस प्रकार पृथ्वी पर बसने वाले नजर सॉरी बसने वाले जन बराबर हैं, उनमें ऊंच और नीच का भाव नहीं है। ठीक है, तो ये भी आप पैसेज देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट बात करते हैं तो ये दो साल दो हज़ार बीस में क्वेश्चन पूछा हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट माना जाएगा। ये आपका क्वेश्चन रिपीट कर सकता है 2021 के लिए, इसलिए इस पैसेज को आप जरूर पढ़िएगा। ठीक, तो ये आप देख सकते हैं दो क्वेश्चन आपके कॉमन रहेंगे। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं तो अगला पैसेज हमारा यहाँ पर आ जाता है कि राष्ट्र का तीसरा अंग जन की संस्कृति है। मनुष्य के युगों युगों में जिस सभ्यता का निर्माण किया है वहीं उसके जीवन की श्वास प्रवाह प्रश्वास है। ठीक है, आगे कहा गया है तो ये भी आपका 2020 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आपका पैसेज माना जाएगा, इसलिए इसे भी आप अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ठीक, इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला पैसेज है कि साहित्य, कला, नृत्य, गीत, आमोद प्रमोद अनेक रूपों में राष्ट्रीय जन अपने अपने मानसिक भावों को प्रकट करते हैं। आत्मा का जो विश्वव्यापी आनंद भाव है वह इन इन विविध रूपों में साकार होता है। यद्यपि बाह्य रूप की दृष्टि से संस्कृत के यह बाहरी लक्षण अनेक दिखाई पड़ते हैं, किंतु आंतरिक आनंद की दृष्टि से उनके एक सूत्रता है। जो व्यक्ति सहृदय है वह प्रत्येक संस्कृति के आनंद पक्ष को स्वीकार करता है और उससे आनंदित होता है। इस प्रकार की उदार भावना की या उदार भावना ही विविध जनों से राष्ट्र बने हुए राष्ट्र के स्वास्थ्यकर हैं। तो ये भी आपका 2020 में क्वेश्चन पूछा हुआ है और आप देख सकते हैं, और ये भी आपका वेरी इंपॉर्टेंट में आएगा, इसे इसे भी आप अच्छे से ध्यान से पढ़ लीजिएगा। ठीक, इसके बाद दोस्तों ये आपके पाँच से छः ही हैं जो कि इंपॉर्टेंट है इस अध्याय से, और इसे आपको अच्छे से पूरी तरीके से तैयार कर लेनी है। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम अगला अध्याय का लेकर आएंगे। ठीक है, अगले क्लास में हम अगला अध्याय लेकर आएंगे और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, अशोक के फूल। चार चैप्टर हैं आपके हिंदी गद्यांश से, तो अशोक के फूल लेकर आएंगे और अशोक के फूल भी डिस्कस करेंगे इसी तरीके से, और इसके बाद दो अध्याय और बचेंगे वो भी आपको बता देंगे। इसी में से आपको क्वेश्चन पूछेगा आपको 2021 के board exam में। इसी तरीके से सभी क्वेश्चन को पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करते चलेंगे और सभी को आप लोग तैयार करते चलिएगा, क्योंकि नंबर हमें हर विषय से लेनी है। ऐसा नहीं कि हमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ अगर हम अच्छे से पढ़ लेते हैं उससे हमें टॉप नंबर मिल जाती है, तो अगर आप हिंदी फेल होंगे या हिंदी में कम आएगी या इंग्लिश में कम नंबर आएगी तो भी आपका परसेंटेज बिगड़ जाएगा। इसलिए एक घंटा आधा घंटा कम से कम हर रोज़ आपको हिंदी पर ही समय देना है और इंग्लिश पर भी आपको समय देना है। अभी दोस्तों हम आ, कल के क्लास में डिस्कस करेंगे कि जो आपका नया टाइम टेबल आया हुआ है और इस पैटर्न पर किस तरीके से अब हमें पढ़ाई करनी चाहिए और कैसे कैसे पहले से प्लानिंग लेकर चलनी चाहिए ताकि board exam में देते समय हमें किसी भी तरीके से प्रॉब्लम ना हो। इस पर हम एक अलग से video बनाएंगे और आप तक प्रोवाइड करेंगे। ठीक है।
बाकी दोस्तों जितना बताते हैं उतना आपको करते चलना है, बाकी नंबर आपका बहुत ही अच्छा आने वाला है। और दोस्तों आपको बता दें सभी स्टूडेंट हर सब्जेक्ट का क्वेश्चन बैंक खरीद लें या फिर विद्या मिले, अवतार जो भी मिले आप खरीद कर उससे ही पढ़ाई करिए, उसी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ऐसा नहीं कि नया कुछ क्वेश्चन मिलेगा। और कम समय में आपको किसी भी तरीके से बुक लगाने या नए क्वेश्चन को नहीं पढ़ना है। अगर नया क्वेश्चन लगाना शुरू करते हैं तो आपका परसेंटेज घटने वाला है, ये मान कर चलिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चन पूछे जाएगा वो रिपीट क्वेश्चन पूछा जाएगा, नया कुछ नहीं होगा। जब आपने साल भर तक अपने बुक को नहीं सॉल्व कर सके तो इस समय आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ क्वेश्चन बैंक आप खरीदिए, जितना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चन board exam में आए हुए हैं उसी को आपको सरल करने हैं। बाकी जो भी क्लासेस चल रहे हैं चैनल पर उसे आप देखते रहिएगा। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। चलते चलते इस क्लास को फटाफट आप लोग लाइक, शेयर और जो स्टूडेंट चैनल पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।